दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे पेरिहिलियन और एफिलियन पर टेमपरेचर डिफरेंस के बारे में दोस्तों इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको रेकमेंट किरूँगा कि आप मेरा पिछला वीडियो एर्थ्स रेवल्यूशन देख ले Earth's Revolution वाले वीडियो में हमने discuss किया था कि Earth को orbit एक perfect circle नहीं है ये एक elliptical orbit है इसकी वज़े से Earth का distance Sun से vary होता रहता है January के time पे perihelion पड़ता है जब Earth Sun से सबसे ज़ादा pass होती है और July के time पे aphelion पड़ता है जब Earth Sun से सबसे ज़ादा दूर होती है perihelion जाने की सबसे पास, aphelion जाने की सबसे दूर ये dates एक दो दिन से आगे पीछे हो सकती है बट ये mostly यहीं रहती है दोस्तों आप यहीं expect करेंगे कि जब Earth Sun के पास हो perihelion पे हो तब Sun से पास होने की वज़े से वहाँ पर temperature ज़ादा होना चाहिए और जब Earth Sun से जादा दूर हो तब वहाँ पर Sun से दूर होने की वज़े से temperature कम होने चाहिए और गर्मी कम होनी चाहिए मगर ऐसा नहीं होता है हमने पिछले ही वीडियो Earth's Revolution वाले वीडियो में डिसकस किया कि perihelion और aphelion की वज़े से seasons change नहीं होते seasons के change होने का main reason है Earth के axis का tilt होना हाँ दोस्तो लेकिन एक बात जरूर है कि जब Earth aphelion पे होती है sun से दूर होती है तब वहाँ पे कम sunlight जरूर पहुचती है aphelion पे करीब 7% less sunlight पहुचती है perihelion के comparison में या फिर आप यह भी कह सकते हैं कि perihelion पे 7% ज़ादा light पहुचती है बजाए aphelion के हाला कि जैसा कि मैंने बताया कि इसका seasons पे effect बहुत कम होता है seasons इससे ज़ादा change नहीं होते seasons change होने का मुख्य reason उसका primary reason एर्थ के axis का tilt होना है लेकिन दोस्तों फिर भी अर्थ का average temperature एफिलियन पर करीब 2.3 degree Celsius जादा होता है बजाए perihelion के जैसा कि मैंने बताया एफिलियन पर 2.3 degree Celsius जादा होता है जबकि अर्थ तो संसे ज़्यादा दूर है फिर ऐसा क्यों यह हमारी common understanding से अलग है मगर ऐसा क्यों आईए चलिए दोस्तों जानते हैं ऐसा समझने के लिए आपको एक concept समझना जरूरी है जिसे हम कहते हैं heat capacity का मतलब होता है कि आपको किसी दिये गए object का temperature रेस करने के लिए कितनी हीट आपको देनी है एक डिगरी Celsius टेंपरेचर रेस करने के लिए आपको उसे कितनी हीट देनी है जैसे कि आप मान लीजे या तो आप पत्थर, rock या concrete ले लीजे आप देखते हैं गर्मी में ये बहुत जादा जल्दी गरम हो जाते हैं आप कहीं सड़क पे नंगी पैर चल रहे हैं या किसी मंदिर में चल रहे हैं या आप swimming pool का example ले लीजे swimming pool के आजपास की जो जमीन होती है वो एकदम बहुत गरम हो जाती है और पानी इतना जादा comparison में गरम नहीं होता ऐसा इसलिए क्योंकि पत्थर, जमीन या concrete की heat capacity बहुत कम है और पानी की heat capacity बहुत जादा है जमीन की heat capacity कम होने का ये मतलब है कि उसको temperature बढ़ाने के लिए कम heat चाहिए तो इसलिए कम heat में ही जमीन का temperature जादा बढ़ जाता है और पानी की heat capacity जादा है इसका ये मतलब है कि उसका temperature बढ़ाने के लिए उसे जादा heat चाहिए इसलिए उसका temperature धीरे धीरे बढ़ता है पानी से बचने के लिए पानी में जाना चाहते हैं आपको पानी इतना गर्म नहीं लगता इसका वी मेंड रीजन हीट कापा सिटी रही है जमीन की हीट कापा सुपा सिटी कम होने की वजए से Sand का temperature जल्दी जल्दी भढ़ जाता है क्योंकि उसको कम heat से यह temperature भढ़ाने के लिए और पानी का temperature जल्दी नहीं भढ़ पाता क्योंकि उसे ज़्यादा heat चाहिए Desert में भी यही काम होता है Desert में दिन में एकदम बहुत ज़्यादा गरम जमीन होती है और रात में ठंडी जमीन होती है दिन में deserts एकदम बहुत ज़्यादा high temperature पर पहुच जाते है क्योंकि उसकी heat capacity कम है और रात में वो एकदम कम temperature पर पहुच जाते है क्योंकि उसकी heat capacity कम है heat capacity का यह भी मतलब है कि एक temperature एक degree Celsius से temperature change करने पर आपको कितनी heat चाहिए जादा जल्दी गरम हो जाती है पानी के बजाए और जमीन जो है वो पानी से जादा जल्दी ठंडी भी हो जाती है क्योंकि एक degree Celsius temperature कम होने पर उसको कम heat पिकान दी है सिलिए वो कम heat जल्दी से निकाल देती है और जमीन ठंडी हो जाती है तो रात में अगर आप देखेंगे तो रात में आपको swim pool के पास जाईए रात में आपको पानी गरम मिलेगा और जमीन ठंडी मिलेगी अब आपको दोस्तों ये समझना है कि northern hemisphere में जादा land है जैसा कि आप earth का map देख सकते है northern hemisphere में बहुत जादा land है southern hemisphere में इतना land नहीं है southern hemisphere में mostly oceans है तो इसलिए हमने जब समझा कि जुलाय के महीने में जब earth sun से सबसे ज़्यादा दूर होती है जब aphelian होता है जुलाय के महीने में तब northern hemisphere में गरमी होती है तब northern hemisphere sun की तरफ tilted होता है जसकी वजह से sun की direct rates northern hemisphere फे पढ़ती है अब क्योंकि northern hemisphere में land ज़्यादा है northern hemisphere में oceans कम है land ज़्यादा है इसलिए उसका temperature बहुत जल्दी भढ़ता है उसकी heat capacity कम होने की बिस जैसे हमने समझा तो इसे यहाँ जुलाई के महीने में northern hemisphere में land ज़्यादा होने की βज़े से सप्पित विप होता है वहां पे पेड़ पाधे कम होते है तो कॉंक्रीट की हीट कापैसटी और भी कम होती है इसलिए बहुत जादा हीट होती है कंक्रीट एक दम और बहुत जादा जल्दी गरम होता है और आप किसी सॉईल पर खड़े हूं मिट्टी पर खड़े हूं तो उसकी heat capacity concrete से ज़्यादा होती है इसलिए जो मिट्टी है वो इतनी गरम आपको नहीं लगती तो जुलाय के महीने में एफीलियन पर ज़्यादा गरमी होने का main reason यह है कि northern hemisphere में बहुत ज़्यादा land है और बहुत ज़्यादा land होन है तब आप begitu लगा सकते हैं कि northern hemisphere की जो गअधिया पढ़ती है वो northern hemisphere की गशाधा गरम होती रहो स्थैया और की गर्मिया यह जाएंगे चैनवरी में तो वो कम गरम होंगी बजाए अगर आप इंडिया की कि गर्मी में डिली की गर्मी में जाएं क्योंकि ऊपर Northern Hemisphere में Oceans कम है जिसकी वज़े से Temperatures बहुत जल्दी बढ़ जाते हैं और Southern Hemisphere में Australia के पास Oceans जादा हैं जिसकी वज़े से Temperatures बहुत जादा नहीं बढ़ पाते हैं अब दोस्तों जाते जाते आपके लिए एक जरूरी सवाल Northern Hemisphere या Southern Hemisphere में से किस की गर्मियां जादा लंबी चलती हैं पर जाके Earth के Revolution की Speed कम हो जाती है जिसकी वज़े से Northern Hemisphere में गर्मिया ठोड़े 2-3 दिनों के फर्क से जादा लंबी रहती हैं और Southern Hemisphere की गर्मिया कम रहती है एफिलियन पे अर्थ की स्पीड कम हो जाती है और पेरिहिलियन पे अर्थ की स्पीड जादा हो जाती है तो इसी वज़े से क्योंकि Northern Hemisphere की गर्मिया थोड़ी लंबी होती है इस बज़े से भी आपके सकते हैं कि Northern Hemisphere की गर्मियों थोड़ी गरम भी होती है लेकिन Northern Hemisphere की गर्मियों के ज़्यादा गरम होने का main reason Land का बहुत ज़्यादा होना है और Land हो जल्दी गरम होता है तो दोस्तों अगर आपने इस वीडियो में कुछ भी नया सीखा तो इसको like ज़रूर करिएगा मैं expect परता हूं कि आपको ये concept अच्छा लगा होगा आपको ये समझ में आया होगा आपने कुछ नया सीखा होगा और आपको आपके जो normal common understanding होती है कि अगर अर्थ-सन के पास है तो वो गरंग होनी चाहिए उससे भी आपको समझ में आया होगा कि ऐसा नहीं होता है और भी कई सारे factors होते हैं जो कि इन सब चीजों में contribute करते हैं तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद Thank you